थी, बिस्मि यह रह्मार्रहीम, स्लेमा आलेकुम C be commentate predisóbote क्लास 4 mathematics exercise number 4 का 17 प्रफ्प इसका फर्पाइब व्लाम मेंать गारां 10 परफ्टे इसका फर्स पर्सकेन तॉर्शन हमने शॉड़ कर लिये थे लाइस सी केनग फर्सकान number 4 a man travels 25 km in a day एक शक्स जो है वो 25 km एक दिन में travel करता है if he is covered 850 km distance अगर वो 850 km का फासला करता है how many days will he take to cover this distance तो बताएं कि यह 850 km का फासला उसने कितने days में कितने दिनों में cover किया है 25 km एक दिन में उसकी traveling है तो total distance जो cover किया है उसने वो 850 है तो number of days हमने मालूम करना है total distance total जो distance जो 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 किया है एक हंडर और फिफ्टी किलो मेटर्स दिस्टेंस कवर इन और दे एक दिन में कितने कितना फास्ला करता है 25 किलो मेटर्स 25 के में जो इसने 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 दिनों में इसने टोटल फास्ला 850 किलो मेटर्स तेह किया है 25 डिवाइजर 850 हमारा दिवाइड है तो 25 को अगर हम 25 को 5 के साथ मैटिप्लाइ करें तो 5 5s are 25, 5 2s are 10 plus 2, 125, 125 हो जाता है जो बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है हम 85 से लस या इसके मताबक इतना जाहिए तो 25 को अगर हम 3 से दरब करते हैं तो 5 3s are 15, 3 2s are 6 plus 1 75, 75 ऐसा फिगर है जिसे हम इसके नीचे यूज़ कर सकते हैं अगर हम 4 से करेंगे तो यह 100 हो जाएगा वो भी बढ़ जाएगा तो 25 3s are 75, 5-5 0, 8-7 1, 0 नीचे कहारी हो गया, 100 25 को अगर हम 4 के साथ मर्टिप्लाई करते हैं तो 20 4 to the 8 plus 2 10 100 हो जाता है 100 पूरा पूरा आजाता है किस से 4 से मर्टिप्लाई करने से remaining 0 तो इस में कि अगर वो 34 डेज जो है वो ट्रेवल करता रहे तो वो इतना डिस्टेंस कवर कर सकता है 34 डेज यह हमारा अंसर हो जागा है फिर रपीट करते हैं टोटल डिस्टेंस इतना 850 पर डेज डिस्टेंस जो वो कवर करता है एक दिन में वो 25 किलो मिटर जो है फासला ते करता है number of days मरूम करने है कि कुल उसे कितने दिन लगे कितने दिनों में उसने इतना फासला ते गिया तो टोटल डिस्टेंस ओवर डिस्टेंस कवर इन आडे डिवाइड कर दिया तो 34 देज में उसने 850 किलो मिटर का फासला ते किया होगा question number 5 the price of 53 kg rice is rupees 1961 find the price of 1 kg rice 53 kg की जो total कीमत है वो 1900 एक्सेटर पर दी गई है 1 kg rice की केमत मुलूम करनी है तो इसे भी इसी तरह 1096 जो total price है total rupees है उसकी 53 kg की उसको number of kg यानि 53 पर डिवाइड कर देंगे तो हमें 1 kg की 1 kg price of rice हमें मुलूम हो जाएगा 6th question the cost of 89 gram books grammar books is rupees 2759 what is the cost of one book उपर वाले question की तरह का ये भी है 89 grammar books की जो कीमत है वो 2700 रपे है एक book की कीमत मुलूम करने के लिए 2759 divided by 89 तो इससे हमें 1 book की value मुलूम हो जाएगी तो ये 3 question आपकी आज के assignment है या अपने नोट बुक के solve करना है इसके practice करनी है और इसके assignment में बनानी है आला हाफेज असलाम आले कुम